जैपूर में करणी स्वेना के राश्विया ध्याक्ष गोगा मेडी की गोली मार कर हत्या कर दी कई है इस मामले में पुलिस ने जवाबी कारवाई करते हुए एक हमलावर को धेर कर दिया है पुलिस का बयान सामने आ चुका है बाकी दो आरोपियों की भी जल्द से जल्द गि मिलना है हमें सुपदेव सिंग जी से उनका जो सेक्यूरीटी है बोजा के पूछ लिया तो उनका अनुमती मिलने इस क्रॉसफायर में, क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया, तो वो जिसका डेथ हो गया, उनका नाम है नवीन सिंख शेखावत, वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के कास पास का रहने वाला है और अभी जेपूर में निवास कर रहा है, यह कोई दुकान करता है, कोई चोटा मठा कपटे का दुकान करता है, तो जो भी हो, हम उसका उस लीड है, हमारे पस CCTV का फुटेज है, जो टोटल खडना क्रम है, वो CCTV में कैद हो गया है, और अभी उसी का चल रहा है, हम जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है, उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग गिया है उदर तक हम जल्दी पहुंचाएं जो यहां से जब भाग रहा था यहां से जब जा रहा था तो उनको एसकेप के लिए गाड़ी ले नहीं पाया क्योंकि जिसने गाड़ी लेके आये था